हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिक्र इलाही का विर्द करना, जारी रखना रूह की गिज़ा और नजात की कुंजी है। वाह वाह, क्या बात। रूह की गिज़ा और नजात की कुंजी क्या है? जिक्र इलाही का विर्द करना और जारी रखना। इसलिए जिक्र को जारी रखना चाहिए। आगे बढ़िए, रुकिए नहीं, रुको नहीं, झुको नहीं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। ये वाला किताब तीसरा क्लास में आया था, दादा को पढ़ के सुनाते थे। दादा कहता अरे बहुत अच्छा पढ़ो रे, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो। दादा कहते थे, अरे बाप। भाषा सरिता किताबिया हम लोग को छपता था उस समय, हाँ तीसरा तीसरा चौथा याद होगा, उस सब बात याद आता अक्सर भाई, दादा का एक जुमला याद आता। किताब जब ला के देते थे दादा, तो किताबिया पहले हम सूंघते थे, सूंघने में बड़े अच्छा लगता था। आ एकदम नया किताब ले के दादा, किताबिया का खुशबू ही कुछ और होता था। हमको बचपन से किताब का खुशबू बड़ी अच्छा लगता था। हमारा काम था कोई नया किताब आया, जिल्द तो बाद में लगाते थे, पहले उसको एक बार पूरा पहले पढ़िए जाते थे कौन कौन हेडिंग है, और उसके बाद उसको खूब अच्छा से सूंघ सांग कर रख के उसमें जिल्द लगाते थे और हिफाजत से रखते थे। मेरी आदत है, आज तक किसी किताब को हम के जब पर देख लेंगे जरूर उठा लेंगे, उसको एक पन्ना भी फटल रहेगा हम छोड़ेंगे नहीं कहीं भी। मेरी आदत है, कलम फेंकल रहेगा हम छोड़ेंगे नहीं, उठाते उठा के अच्छे जगह पर रखते। किताब कलम की जब आप रिस्पेक्ट नहीं कर सकते तो क्या ज्ञान का रिस्पेक्ट करेंगे? मेरे स्कूल में अगर बच्चा कलम फेंक देता तो उसको उठवाते हैं पहले, पहले उठा के अच्छे जगह में रखो, खराब खत्म हो गया तो क्या ऐसे फेंक दो, पैर लगेगा उसमें, क्या नहीं लगना चाहिए। किताब कलम दवात की जो रिस्पेक्ट नहीं करता वो क्या ज्ञान की रिस्पेक्ट करेगा, इल्म की रिस्पेक्ट करेगा जी? तो ये सब चीजें आनी चाहिए आदमी को, तरतीब है ये। कहीं पर कुरान शरीफ का टुकड़ा फेंका हुआ मिल जाए, एक बुजुर्ग का वाक्य हम पढ़ रहे थे, उनको विलायत मिल गई। किस बात पर भाई? तो कलाम पाक का टुकड़ा फेंका हुआ था, उसको उठा करके आपने आंखों से चूमा, अच्छे जगह पे रखा। नाम देखिए भूल रहे हैं, याद आएगा तो हम बताएं। उनको विलायत मिल गई इस बात पर, इस बात पर विलायत मिल गई उस पर उसको कि आपने जो है हमारे कलाम का इतना इज्जत किया, हम इस बात से खुश हो गए। अल्लाह ताला इतना खुश हुए कि उनको विलायत बख्श दी, उनको सारा बख्शिश अता कर दिया, तौबा कबूल कर लिया उनका। नाम देखिए हम भूल रहे हैं, इंशाअल्लाह बताएंगे। कहने का मतलब ये सब छोटी छोटी चीज को भी देखा जाता है। कहां से बात निकली थी? हाँ, गिजा रूह से, जिक्र से। जिक्र एकदम आप तमामी भाइयों से मेरी जो है मुअद्दबाना बिनती है, अनुरोध है, अल्तमास है कि दादा मेम हिंदी का जो सबक आपको मिला है आप उसको चेकअप कीजिए, रीचेकअप कीजिए और एकदम उसको जो है रिवीजन करना शुरू कर दीजिए उसको, उसमें नो कंप्रोमाइज। अल्लाह का फजल करम है, अपनी कोई बड़ी बोल नहीं है। लानत अल्लाह अला काज़बीन, झूठों पर अल्लाह की लानत हो। अब तलक हमने जिन जिन भाइयों को दादा के तस्वुर में दादा को मद्देनज़र रखते हुए उनकी खिदमत गुजारी समझ करके जिक्र दिया।
सबको फ़ायदा हुआ, सबको फ़ायदा हुआ। किसी को पीर की ज़ियारत नसीब हुई, किसी को फ़रोग हुआ, किसी की मंजिलें आगे बढ़ी, कुछ ना कुछ अलामात ज़ाहिर होना शुरू हुआ है। इसलिए ये मत सोचिए कि हम आपको देंगे तो आपका जिक्र नहीं चलेगा, ज़रूर जिक्र चलेगा इंशाअल्लाह, और आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे, ज़रूर कामयाब होंगे। क्योंकि ये जो काउंटर है मेरा नहीं है, दादा मीम हिंदी का है। एक बात नोट कर लीजिए, ये जो काउंटर है ना दादा मीम हिंदी का है, ये मेरा पर्सनल कोई जागीर नहीं है और ना ही हम कोई दुनिया और दौलत और शोहरत के लिए ये बात आपको बता रहे हैं। ये बात जहन से निकाल दीजिए सबसे पहले। तो उम्मीद है मेरी बात आप सुन रहे होंगे, समझ रहे होंगे। मौला अली ने कहा जिक्र को जारी रखें, विर्द को जारी रखें और रूहानी गिज़ा को लें, नजात की कुंजी है, आप आगे बढ़ेंगे। अगर मुरीद क्यों हुए थे भाई? मुरीद जिस काम के लिए हुए थे आगे बढ़ना है, हम लोग को नहीं बढ़ना है, सो बताइए। अब मुरीद होके बैठे हुए हैं तो कोई फायदा नहीं, आगे बढ़ना है तो बढ़ने का क्या तरीका है? बहुत से लोग पूछता है कि मुरीद होने के बाद क्या करें। मुरीद होने के बाद ज्यादा कुछ काम नहीं है, जिक्र लीजिए, मेहनत कीजिए, तसव्वुर कीजिए और सोबत कीजिए, संगत में बैठिए। अब तो सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया से भी आप चार्ज होते रहिएगा हमेशा, तो आगे बढ़ते रहिएगा। ये भी एक जरिया है, है ना? तो इसको हल्के में लेना नहीं चाहिए। तसव्वुफ सरासर अदब है, लिहाजा जो अदब से खारिज हुआ वो तसव्वुफ से खारिज हुआ। कुआं खोदने वाले कुएं में जा गिरते हैं, कोई बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रहता और अच्छाई जजा पाए बगैर नहीं होती। हक पर यकीन रखो और बाकी जो होता है होने दो। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, क्या मजे की बात। कुआं खोदने वाले कुएं में जा गिरते हैं, जो दूसरे के लिए कुआं खोदेगा वो तो गिरवे न करेगा उसमें जी, जो कुआं दूसरे के लिए खोदेगा उसमें गिरवे न करेगा जी। मौलाना रूम कह रहे हैं, हमने कह रहे हैं हाँ। कोई बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रहता, जरूर सजा मिलेगी उसको। कुदरत का कानून है, फिल्म है ना इस नाम से, कुदरत का कानून। देखिए फिल्म देखने वाले लोग जानते हो, कुदरत का कानून है, उसको नो कॉम्प्रोमाइज। कानून कुदरत का आपको नहीं बख्शेगी, आप कहीं से बच के निकल जाइए, कुदरत का कानून आपको नहीं बख्शेगी। दुनिया के कानून से, देश के कानून से आप बच सकते हैं, कुदरत के कानून से नहीं बच सकते हैं। तो बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रहता, सजा उसको मिलती ही है, चाहे हम हो, आप हो, कोई भी हो। अगर हम बुरा हैं तो सजा जरूर पाएंगे और सजा के हम मुस्ताक हैं। इसलिए कसरत से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार कीजिए कि या रब्बुल आलमीन, अगर हमसे भूल चूक में कोई कसूर हुआ तो अल्लाह से तौबा कीजिए, माफ़ी मांगिए, तो सजा घट जाएगी। लोग कहते हैं कि तौबा कबूल नहीं, तौबा कबूल होता है। एक फिरका मौजूद है आज के ज़माने में जो कहती है कि नहीं, तौबा वौबा से कुछ नहीं होता। नहीं, गलत बात, हम उसके फेवर में नहीं है। Markaz e Afzaliya दादा मीम हिंदी सरकार रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से ये बात कर रहे हैं, तौबा कबूल होती है, मुश्किलें कटती हैं, ठीक है, कुदरत का कानून है, आएगा, नहीं आएगा सो बात नहीं, आएगा तूफान बन के। लेकिन जब आप तौबा किए रहेंगे, बुजुर्गों का दामन पकड़े रहेंगे, दुरूद पढ़ते रहेंगे, तो वो तूफान जो है ना हल्के में आके चला जाएगा। क्या दीजिए सुभान अल्लाह। ये कम बड़ी बात है क्या? ये कम बड़ी बात है कि चक्रवात आ रहा था तो हल्का हवा बन के निकल गया, झोंका, कितना बड़ा बात है, और नहीं तो सब ढा जाता। तो ये कब होगा? तौबा करने से, दुरूद पढ़ने से। अपने पीर को हमेशा दामन पकड़े। अच्छा, पीर का दामन पकड़ने से बात आ गई जान में, पीर का दामन हम पकड़े हुए, इसका क्या सबूत? पूछे पूछे नहीं छोड़ेंगे यार, पकड़ा कब था?
पकड़ा कब?
पीर का दामन नहीं छोड़ा, पकड़ा कब था यार, पकड़ो तो सही है? तो कैसे पकड़े? तो पकड़ने का सबसे पहला जो बात है वो ये है कि आप कहीं से बैत, सबसे पहला चीज बैत आपका होना चाहिए। अगर बैत में खलल आ गया तो बैत तजदीद कर लीजिए, मगर कर लीजिए। बैत तजदीद का मतलब ये हुआ कि उस पीर के पास जाइए और कहिए हुजूर मेरे बैत में खलल आया है, दोबारा कीजिए। अगर वो पीर से ही मामला कुछ है तो जिन हजरत के आस्थाने से आप मुंसलिक हैं, आस्थाने पे जाइए और कहिए कि हुजूर हमसे जो गलती हुई है हम दोबारा रिपीट करना चाहते हैं, ठीक है, हम अब वो गलती नहीं करना चाहते हैं, हम आपके चादर मुबारक पकड़ करके बैत तजदीद करते हैं। इस तरीके से कीजिए, तो उसको बैत तजदीद कहते हैं। सबसे पहले कनेक्शन आप जोड़िए, सबसे पहले दामन को पकड़िए, दामन को पकड़िएगा तो ना छोड़ने की बात होगी। दामन को पकड़ लिए हैं तो अब आगे बढ़िए। कम से कम हफ्ता में एक दिन जुमरात को फातहा और इसाल सवाब कीजिए। अल्लामा इकबाल ने बहुत अच्छी बात कही थी, हालांकि वो शायरी ज़बान में है बांगेदरा में, लेकिन आज वो पीरी मुरीदी पर खरा उतर रहा है। क्या कहा था पता है तखर भाई? मिल्लत के साथ राबताए उस तवार रख, मिल्लत के साथ राबताए उस तवार रख, पेवस्त तारा सजर से उम्मीदे बहार रख, पेवस्तारा शजर से उम्मीदे बहार रख। मतलब ये हुआ कि वो दरख्त से जुड़े रहिए तभी ना बाहर आएगा। अगर आप दरख्त से पत्ती बन करके कट करके पतझड़ में गिर गए हैं तो बाहर आपको कोई फायदा नहीं पहुंचाएगी। इसीलिए उस दरख्त से जुड़े रहिए, उस शजरे से जुड़े रहिए। बहुत सारे लोग आज के डेट में अफसोस होता है हमको कि शजरे से लोग कट रहे हैं, शजरे से लोग कट रहे हैं, गलतियों के वजह से नहीं कट रहे हैं। मुरीद नहीं बल्कि पीर भी कट रहा है। हाय हाय, खाली मुरीद ही नहीं कटता है भाई। अफसोस का मकाम तो तब होता है जब उस सजरे से मुरीद तो मुरीद, पीर भी जुदा हो रहा है। हाय हाय, क्या बात है। अब जब पीर ही सजरा से कट जाएगा तो मुरीद का क्या होगा?
मुरीदे सादा तो रो रो के हो गया तायब, खुदा करे के मिले पीर को भी ये तौफीक। इकबाल साहब कहा गए, मुरीदे सादा तो रो रो के हो गया तायब, खुदा करे के मिले शेख को भी ये तौफीक। अल्लाह ताला से दुआ है कि दुनिया भर के तमाम शेख और पीरों को भी तौबा की तौफीक हो, जिसकी तमन्ना इकबाल ने सौ साल पहले की थी अलैहिस्सलाम ने। सौ साल पहले अल्लामा इकबाल ने कह दिया था कि पीरों को भी तौबा नसीब हो जाए या अल्लाह। कितनी भारी बात है, कितनी भारी बात है जो हमारे हर दिल अजीज शायर हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, खुदा करे कि मिले शेख को भी ये तौफीक, सौ साल पहले। अब सोचिए कितने अफसोसनाक बात है अख्तर भाई, सौ साल पहले अल्लामा इकबाल ने यह भविष्यवाणी किया था। उस जमाने में भी रहा होगा तब ना, उस जमाने में भी इकबाल साहब को लगा होगा कि अरे मुरीद तो तौबा कर लेता है, दिल का सादा होता है, लेकिन पीरे को तौबा नसीब नहीं है भैया। अल्लाह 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 अल्लाह। खुदा करे कि मिले पीर को भी ये तौफीक, खुदा करे कि मिले पीर को ये तौफीक। कहने का मतलब बात कहाँ से निकली थी? पेवस्तारा शजर से उम्मीदें बाहर। तो उस शजर से पेवस्ता होने के लिए दस्ते बैयत को तजदीद करें, मज़ार चादर पकड़ करके पुख्ता करें, और उसके बाद जुमरात के जुमरात इसाल सवाब करें, उस सजरे को पढ़ें, तमाम बुजुर्गों का नाम ले, इलाही भेजा तूने, इलाही भेजा तूने, इलाही भेजा तूने। अगर वो नहीं आता तो ये कीजिए, वो जो सलाम हम लोग का है उसको पब्लिश किया जाए अच्छे तरीके, पब्लिश है और पब्लिश करो उसको। कौन? या मोहम्मद मुस्तफ़ा सलातो वस्सलाम या अली मुर्तज़ा, पूरा नाम के साथ आया है, या शहीद करबला, ऐसे करके दादा मीम हिंदी तक आया है, एकदम उसको पढ़िए, आपका सजर से कनेक्शन जुड़ा रहेगा। बात फैले मुस्तफ़ा हम सबको मिल जाए नजात, सदका अहले बैत का अस्सलातो। जानते हैं वो कलाम हम कब लिखे थे? बीस साल पहले लिखे थे। दादा हुजूर के पर्दा होने के बाद एक दिन बैठे, हम कहा यार सजरा है, जब सजरा ऐसा है तो पढ़ा कैसे जाए। बैठे उसको छत पे, लिखना शुरू किया, लिखना शुरू किया, दादा हुजूर ने लिखा कंप्लीट, और उसको पढ़ करके घूम घूम के पढ़ने का रिवाज मेरा ही निकाला हुआ है घूमने का। <laughs> तो चलिए अच्छा है, सब लोग पढ़ते हैं आजकल, पढ़ना चाहिए। लेकिन अफसोस तो तब होता है जब मेरा ही कलाम पढ़ा जाता है और मुझी पर फतवा लगाया जाता है। <laughs> तो हम वही कह रहे थे कि पेवस्ता रहा सजर से उम्मीदें बाहर रख, हफ्ता में जरूर। ऐसे दादा हुजूर तो कहा करते थे कि कम से कम रोज फतावा करी हो, दादा कहा देते सब।